राधे राधे फ्रेंट्स मैं वीना पाठक मुरादावास से फ्रेंट्स आज आप लोगों को कुछ ऐसे प्लांट बताऊंगी जो की हैंगिंग बास्केट में बहुत सुन्दर लगते हैं वैसे भी वो सुन्दर होते हैं लेकिन हेंगिंग बास्केट में लगा दो तो उनकी सुन्दरता को और भी चारचांद लग जाते हैं जो मैंने लगाए हुए हैं वो मैं दिखाती हूँ आपको उसमें सबसे पहला प्लांट तो आता है फ्रेंट्स मनी प्लांट जो की बहुत ही कॉमन है और जादा तर घरों में ये हैंगिंग बास्केट में लगाए जाता है बहुत सुन्दर लगता है देखिए बहुत प्यारा लगता है आप किसी भी हेंगिंग बास्केट में लगा दें पानी में लगा दें तो इसकी बेल चलती है जो भी बहुत ही खुबसूरत लगती है दूसरा है फ्रेंड्स यह बॉस्टन फर्स यह भी बहुत कॉमन प्लांट है बहुत ज्यादा है बहुत सुंदर लगता है यह पर्मानेंट प्लांट है जो भी मैं आपको दिखा रही हैं फ्रेंड्स देखी कितना प्यारा लग रहा है सब ये शैमी शेड में बहुत अच्छे चलते हैं फुल सनमेन को नहीं रखना है सैमी शेड में रखें बहुत ही प्यारे लगते हैं देखी कितना सुन्दा लग रहा है और एकदम पूरी बास्केट भड़ जाती है तो और भी जादा सुन्दर लगता है तीसरा ये है फ्रेंड्स हेज बोलते है ज्राउन कवर के लिए भी ये लगाए जाता है और हेंगिंग बास्केट में भी बहुत सुन्दर लगता है बहुत ही प्यारा लगता है मेरा hanging basket में लगा हुआ है किस तरह फैलता है वो मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए फ्रैंड छोटे से एक pot में लगा हुआ है इस तरह इसकी पूरी बेल फैलती है ज्योंकि बहुत सुन्दा लगती है देखिए नीचे तक यह जा रहा है पूरा ऐसे बेल लटक जाती है और इसमें फ्लॉबरिंग भी होती है यह भी बहुत सुन्दर लगता है इसे भी हैंगिंग बास्केट में आप लगाईए बहुत प्यारा लगता है चौर्था है फ्रेंड्स बंडरिंग जीओ यह भी बहुत जादा सुन्दर लगता है हैंगिंग बास्केट में और इसकी लीपस होती है वो कलर भी बदलती है धूप मिलता तो अलग शेड हो जाता है और shade में अलग इसका color हो जाता है semi shade में ये भी बहुत सुन्दर लगती है hanging basket में इसको लगाओ मेरे याँ तो ये बहुत ज़्यादा लगी हुई है और cutting से बहुत आसानी से ये लग जाती है ये भी बहुत सुन्दर लगती है hanging basket में, pot में किसी में भी आप लगाईए easy to grow है बहुत सुन्दर लगती है एक ये है friends sweet potato vine ये भी बहुत सुन्दर लगती है ये मेरी hanging basket में लगी हुई है pot में भी लगा रखी है मुझे ये plant बहुत ज़्यादा पसंद है permanent plant है ये vine बहुत सुन्दर लगती है इसे भी hanging basket में friends जरूर सामिल कीजिए एक और है वो भी मैं दिखाती हूँ आपको ये देखिए पूरा pot cover कर लेती है ये और इसकी बेल लटकती हुई बहुत सुन्दर लगती है इसको hanging basket में लगाईए ये भी बहुत सुन्दर लगती है अगला है friends ये jet plant इसकी भी hanging basket बहुत अच्छी लगती है ये भी cutting से बहुत आराम से लग जाता है low maintenance plant है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है ये सब मेरे hanging basket में लगे हुए है बहुत अच्छी लगती है इनको आप लगाईए अगला है friends ये सिंबोनियम arrowhead plants भी बोलते हैं इसे इसकी अलग-अलग shade और color आते हैं ये भी hanging basket में बहुत सुन्दर लगता है देखिए कितना प्यारा लग रहा है इसके और color भी मैं आपको दिखाती है देखिए ये pot में लगा हुआ है मेरे hanging basket में भी लगे है वो उंची है इसलिए मैं आपको pot का दिखा रही हूँ है ये भी बहुत सुन्दर लगते है hanging basket में एक ये है friends fox tail furl बोलते है ये भी बहुत अच्छी लगती है hanging basket में तेल की तरह इसके एक एक ये लटके रहते हैं नीचे बहुत सुन्दर लगते हैं ये hanging basket का देखिए ये भी hanging basket में आप लगाईए बहुत सुन्दर लगते है fox tail furl बोलते है ये की है friends purple heart इसे भी आप आसानी से cutting दारा hanging basket में लगा सकते हैं बहुत सुन्दर लगता है ये इसमें छोटे छोटे पिंग कलर के फूल भी आते हैं cutting से ये आराम से लग जाता है hanging basket में देखिए कितना सुन्दर लग रहा है और ये है friends riven grass ये भी hanging basket में बहुत सुन्दर लगती है बहुत जल्दी ही पूरे pot को cover कर लेती है ग्रीन बाली है और एक ये variegated है इसको भी आप hanging basket में आराम से लगा सकते हैं बहुत सुन्दर लगते हैं ये plant और ये सारे में आपको permanent plant बता रही हूँ जो कि एक बार basket बना दो और tension free हो जाओ देखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं एक ये है 10 o clock इसकी भी hanging बहुत अच्छी लगती है summer में summer में इसकी hanging basket बनाई है फूल खिलते हुए बहुत सुन्दर लगते हैं अलग-अलग color और क्या आते हैं ये ये भी बहुत सुन्दर लगते हैं इसकी भी hanging basket आप बनाई है बहुत सुन्दर लगेंगे ओके फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए रादे रादे फ्रेंड्स